नमस्कार, आप देख रहे हैं Money9, मैं हूं संदीप ग्रोवर। ट्रेंडिंग स्टॉक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज जो शेयर हमारे रडार पर आया है वो है Azad Engineering का। बाजार में इतनी ज़्यादा गिरावट है, इतनी कमजोरी है, उसके बावजूद भी शेयर में ज़बरदस्त एक्शन खरीदारी का बनता हुआ दिखा है। तो आखिर क्या वजह है जिस वजह से हमने देखा है कि बाजार से विपरीत स्टॉक में चाल देखने को मिली है, उसकी वजह क्या है और अब एक्सपर्ट्स इस स्टॉक को लेकर क्या राय दे रहे हैं, ये सब आपको इस वीडियो के जरिए बताते हैं। पहले समझिए कि स्टॉक में कितनी तेजी बनती हुई दिखी, कितना एक्शन बनता हुआ दिखा है। देखिए, दिन के दौरान हमने देखा इस शेयर में चौदह परसेंट से ज़्यादा का उछाल बनता हुआ दिखा। जो इंटरडे हाई था शेयर का वो सोलह सौ सत्तर रुपये का था। तो उस लिहाज से जो पिछली क्लोजिंग थी शुक्रवार की, वहां से आप देखेंगे तो चौदह परसेंट से ज़्यादा का अपमूव स्टॉक में देखने को मिला है। लेकिन आज की तेज़ी के बावजूद आप देखेंगे जो इसका बावन वीक हाई लेवल है, जो कि दो हज़ार अस्सी रुपये का था, जो कि इसने उन्नीस जून को छुआ था, वहाँ से ये स्टॉक अभी भी आपको तेईस परसेंट नीचे नजर आएगा अगर आप सोलह सौ रुपये के आसपास की जो मौजूदा प्राइस है उसके हिसाब से अगर कैलकुलेट करते हैं तो। लेकिन ये जो हायर लेवल से करेक्शन हुआ है उसके बावजूद भी आप देखेंगे इस साल अब तक अगर आप देखेंगे तो शेयर में एक सौ चौंतीस परसेंट की जो तेज़ी है वो बनती हुई दिखी, यानी कि ऑलमोस्ट शेयर ढाई गुना हो चुका है पिछले एक साल से कम समय की अगर आप बात करें। अट्ठाईस दिसंबर को इसकी लिस्टिंग हुई, तो ज़्यादा लंबा इतिहास नहीं है, तो एक साल से कम का लिस्टिंग इतिहास है। लेकिन अट्ठाईस दिसंबर को जब ये लिस्ट हुआ था तो सैंतीस परसेंट प्रीमियम पर लिस्टिंग हुई थी और सात सौ बीस रुपये का भाव था जिस पर ये लिस्ट हुआ था, क्योंकि इसका पाँच सौ चौबीस रुपये का आईपीओ का इशू प्राइस था, जिससे सैंतीस परसेंट ऊपर सात सौ बीस रुपये पर शेयर लिस्ट हुआ। और उसके बाद आप देखिए दो हज़ार अस्सी का इसने ऑल टाइम हाई छुआ है और वहां से करेक्ट होकर अब ये सोलह सौ रुपये के आसपास ट्रेड करा है। लेकिन आज दमदार एक्शन बना है चौदह परसेंट के आसपास का, और वो इसलिए क्योंकि इस कंपनी ने मित्सुबिशी हेवी इंडस्ट्रीज यानी कि एम एच आई जो कि जापान की कंपनी है उसके साथ एक लंबी अवधि की सप्लाई का करार किया है। और ये जो लंबी अवधि की सप्लाई है वो दरअसल एक तो रोटेटिंग और दूसरा जो स्टेशनरी एयरफोल्स होती हैं उसकी सप्लाई के लिए ये करार किया गया है। कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स ये कंपनी बनाने का कामकाज करती है, जिसका इस्तेमाल आप देखेंगे पावर सेक्टर में या तो फिर डिफेंस एरोस्पेस सेक्टर्स जो हैं उसमें होता है। और ये जो एयरफॉल्स बनाएगी, जो सप्लाई होगी, वो भी थर्मल पावर टरबाइन इंजन्स में इस्तेमाल होने वाली है। और इनफैक्ट आप देखिए ये जो पूरा करार किया गया है मित्सुबिशी के साथ, ये पाँच साल की अवधि का करार है जो कि इस कंपनी की ओर से किया गया है। और जो एक्सचेंज को फाइलिंग्स की गई हैं, जो एक्सचेंज को जानकारी दी है इस कंपनी ने, उसके मुताबिक मौजूदा जो कॉन्ट्रैक्ट हुआ है फिलहाल के लिए जो इस मौजूदा चरण में, उसकी वैल्यू सात सौ करोड़ रुपए कंपनी ने बताई है। और इस हिसाब से देखा जाए चार महीने से कम समय में तीसरी बार ऐसा हुआ है इस कंपनी को किसी ग्लोबल कंपनी से बड़ा ऑर्डर हाथ लगता हुआ दिखा है। इससे पहले आप देखिए चौबीस सितंबर को इस कंपनी ने हनीवेल एरोस्पेस नाम की कंपनी के साथ एक पॉइंट छह करोड़ डॉलर का एक ऑर्डर हाथ लगा था इस कंपनी को। उसमें एविएशन इंडस्ट्री से जुड़े जो कुछ कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स होते हैं उसकी सप्लाई इस कंपनी की ओर से की जानी है। और उससे पहले अगर आप देखेंगे तो जुलाई में सीमेंस एनर्जी के साथ भी इस कंपनी ने पाँच साल का करार किया था। तो तीन बड़ी ग्लोबल लेवल की कंपनी हैं जिसके साथ इस कंपनी ने करार किया था, जिसके बाद हम देख रहे हैं कि इस शेयर में दमदार एक्शन बनता हुआ दिखा है और ब्रोकरेजेस काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव होते हुए दिखे हैं। इनफैक्ट इन्वेस्टेक ने इस कंपनी के ऊपर बाय रेटिंग के साथ कवरेज शुरू करी थी। एक हज़ार आठ सौ पचास रुपये का टारगेट प्राइस उन्होंने दिया था और उससे पहले आप देखें आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज़ की एक रिपोर्ट आई थी, उन्होंने बाय रेटिंग स्टॉक के ऊपर बरकरार रखी थी और 2450 रुपये का टारगेट दिया था, जो कि अब तक का सबसे ऊंचा टारगेट है स्टॉक की जहां तक बात है, जितने भी ब्रोकर्स ने इसे कवर किया है। 2080 का इसका ऑल टाइम हाई है और 2450 ये हाईएस्ट लेवल है जो कि ब्रोकर्स मानते हैं कि स्टॉक में ऊपर की ओर देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि ये कंपनी इकलौती कंपनी है जो कि ग्लोबल ओईएम्स को कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स की सप्लाई करती है। तो उस लिहाज से जिस क्षेत्र में ये ऑपरेट करती है वहाँ पे एंट्री बैरियर्स काफ़ी ज़्यादा हैं और इस कंपनी के लिए ग्रोथ के लिहाज से देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नज़र आ रही है। लेकिन इन लेवल्स पे इतनी बड़ी तेज़ी होने के बावजूद जो आईपीओ इशू प्राइस से इतनी तेज़ी बन चुकी है, क्या अब भी इस शेयर में खरीदारी करने के मौके बनते हैं? तो उससे पहले ज़रा आप ये समझ लीजिए कि इन्होंने जो मित्सुबिशी के साथ करार किया है उसके मायने क्या हैं और मित्सुबिशी के साथ इनकी जो पार्टनरशिप है वो कितनी सॉलिड है। देखिए, ये पहली बार नहीं हुआ है कि उनको मित्सुबिशी से ऑर्डर मिला है, इन्होंने पहली बार उनके साथ कामकाज किया है। लिस्टिंग से पहले भी आप देखिए लंबा इतिहास है इनका मित्सुबिशी के साथ कामकाज करने का। 2012 से ये उनके साथ कामकाज कर रहे हैं, उनको सप्लाई कर रहे हैं कॉम्प्लेक्स कंपोनेंट्स की और एक प्रमुख मेजर कंपोनेंट सप्लायर के रूप में उनके साथ ये ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं। और जापान के बाहर अगर देखेंगे तो मित्सुबिशी के लिए केवल इकलौता ये कंपोनेंट सप्लायर है जो कि ग्लोबल लेवल पर आपको नजर आएगा। तो उस लिहाज से आप समझ सकते हैं कि क्या पोजिशनिंग है इस कंपनी की ग्लोबल लेवल पर और ख़ास तौर पे मित्सुबिशी जिनके साथ इन्होंने अभी फिर से एक ऑर्डर का साइन किया है, उन, उनके साथ इनकी पार्टनरशिप कितनी गहरी, कितनी लंबी है और कितनी इंपॉर्टेंट है इस कंपनी की जहां तक ग्रोथ की बात है। तो हमने संतोष मीना जी से बातचीत करी जो कि स्वस्तिका इन्वेस्टमार्ट के हेड ऑफ रिसर्च हैं। उनका ये मानना है कि आप मौजूदा स्तर पर भी इस स्टॉक में खरीदारी कर सकते हैं और जिनके पास है, जो मौजूदा निवेशक हैं, वो चौदह सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगा के इसको होल्ड कर सकते हैं, जो कि स्टॉक का 200 डीएमए यानी कि डेली मूविंग एवरेज का लेवल है। चौदह सौ रुपये का स्टॉप लॉस अगर आप लगाते हैं तो इसको बने रह सकते हैं स्टॉक के साथ और यही स्टॉप लॉस का लेवल लगा के आप फ्रेश खरीदारी भी कर सकते हैं। अगर आप छः महीने का समय देते हैं तो ये स्टॉक पहले तो आपको उन्नीस सौ रुपये और उसके बाद इक्कीस सौ रुपये तक के जो लेवल्स हैं वहाँ तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है। दो हज़ार अस्सी रुपये मैंने आपको बताया था कि इसका रिसेंट हाई है जो कि इसने अभी तक का लिस्टिंग के बाद छुआ है। अगर इक्कीस सौ का लेवल आना है तो आप समझ सकते हैं कि स्टॉक नई रिकॉर्ड ऊंचाई को छू सकता है, नए हाइज बनाता हुआ नजर आ सकता है। तो छः महीने के अंदर एक हज़ार नौ सौ पहला टारगेट है, उसके बाद दो हज़ार एक सौ तक के जो लेवल्स हैं वो भी स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि एक्सपर्ट्स का मानना है कि ये स्टॉक नई ऊंचाइयां, नई रिकॉर्ड ऊंचाई तक जाता हुआ नजर आ सकता है। तो आज कमजोर बाजार में भी आजाद, Azad Engineering का जो शेयर है वो दमदार रिटर्न्स दिखा रहा है और ये रिटर्न आगे भी जारी रह सकते हैं बशर्ते आप इसमें छः महीने का समय देते हैं। तो ट्रेंडिंग स्टॉक में आज के लिए बस इतना ही, लेकिन ऐसे स्टॉक्स पर Money9 का फोकस लगातार जारी है। इन वीडियोस को देखने के लिए आप Money9 के साथ लगातार बने रहिए। नमस्कार।